हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Class 8 की मैथमेटिक्स Subject की Worksheet No 2। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले हमें यहाँ पे अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. बच्चों आज की हमारी Worksheet का टाइटल है representation of rational numbers on the number line. Rational numbers क्या होते हैं बच्चों? जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं, जैसे one upon two, three upon five, ऐसे ऐसे नंबर्स को बोलते हैं बच्चों हम rational numbers. Let's give answer to following questions while viewing a scale. बच्चों इस Worksheet को करने से पहले आप एक स्केल अपने साथ रख सकते हैं, जिससे आपको यह सॉल्व करने में काफ़ी easy होगी। चलिए देखते हैं इसको आगे। Question 1, what all numbers are there on a scale? Write all the numbers. एक स्केल पर क्या-क्या नंबर्स होते हैं वो आप सभी को लिखने हैं। On a scale between 1 and 2 there are 9 markings. How can we write these numbers? एक स्केल पर 1 से 2 के बीच में आप बच्चों जब देखेंगे तो छोटे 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 छोटी 9 मार्किंग्स, 9 लाइनें बनी होती हैं। आप उन 9 लाइनों को कैसे लिख सकते हैं वो हमें दिखाया गया है। तो बच्चों सबसे पहले आता है 1, 1 के बाद क्या आता है फर्स्ट मार्क यानी फर्स्ट लाइन, उसे हम लिख सकते हैं इलेवन अपॉन टेन। इसके बाद आता है बच्चों सेकंड मार्क, सेकंड मार्क को आप लिख सकते हैं ट्वेल्व अपॉन टेन। नेक्स्ट आता है थर्ड मार्क, थर्ड मार्क को आप लिख सकते हैं थर्टीन अपॉन टेन। ऐसे ही बच्चों फोर्थ मार्क, फिफ्थ मार्क, ऐसे ही आगे चलते चलते जैसे सिक्स मार्क को आप लिख सकते हैं sixteen upon ten, seventh mark को seventeen upon ten, eighth mark को एटीन अपॉन टेन और नाइन्थ मार्क को नाइनटीन अपॉन टेन। तो बच्चों दीज आर रैशनल नंबर्स, जो हमने देखा फर्स्ट मार्क सेकंड मार्क, ये है बच्चों हमारे रैशनल नंबर्स। और 1 से 2 के बीच में हमारे ये 9 रैशनल नंबर्स होते हैं। आगे चलते हैं। आगे बच्चों हमें कुछ रैशनल नंबर्स दिए गए हैं और उन्हें कन्वर्ट किया गया डेसिमल फॉर्म में। डेसिमल फॉर्म मतलब वो नंबर्स जिनके बीच में डॉट आता है। जैसे यहाँ पे रैशनल नंबर फर्स्ट इलेवन अपॉन टेन दिया गया है, उसको हम लिख सकते हैं 1.1। ट्वेल्व अपॉन टेन दिया गया उसे लिख सकते हैं हम 1.2। थर्टीन अपॉन टेन को हम लिख सकते हैं 1.3। फोर्टीन अपॉन टेन को लिख सकते हैं 1.4। ऐसे ही बच्चों आगे चलते चलते नाइनटीन अपॉन टेन को लिख सकते हैं 1.9 और ट्वेंटी अपॉन टेन को जब हम डिवाइड करेंगे तो हम लिख सकते हैं 2।
It means we can show rational numbers and decimal numbers on a scale. इसका मतलब हम रैशनल नंबर्स को और डेसिमल नंबर्स को एक स्केल पे भी दिखा सकते हैं। We take value 1.4 from above set values और देखते हैं आप उसको स्केल पे कैसे दिखा सकते हैं। तो बच्चों आप देखेंगे 1 से 2 के बीच का यहाँ पे सेक्शन हमें एनलार्ज यानी बढ़ा के दिखाया हुआ है और 1 से 2 के बीच में जो 9 लाइनें हैं, 9 मार्किंग्स हैं, वो भी हमें दिखाई गई हैं। फर्स्ट मार्किंग को लिखा है 1.1, सेकेंड को लिखा है 1.2, थर्ड का 1.3, फोर्थ को 1.4, ऐसे ही आगे चलते चलते लिखा गया है। तो आप देखेंगे 1.4 को हमें फोर्थ मार्किंग पे शो किया गया है, क्योंकि आपने ऊपर देखा था वो हमारे फोर्थ मार्क का आंसर था। 14/10 को हमने लिखा था 1.4, तो आप इसे फोर्थ मार्क पे लिख सकते हैं। आगे चलते हैं। आगे बच्चों representation of rational numbers on a number line, यानी हम रैशनल नंबर्स को नंबर लाइन पे कैसे दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे बच्चों हमें एक टेबल दी गई है जिसमें हमें पहले नंबर दिया गया है कि हमारा डेसिमल नंबर क्या है, फिर उसको रैशनल नंबर में कन्वर्ट किया गया है और उसका प्लेस दिखाओ किसके बीच में होगा स्केल पे। जैसे हमें 1.7 दिया गया था तो उसको हमने रैशनल नंबर में कन्वर्ट कर दिया 17/10, और वो किसके बीच में आता है बच्चों, 1 एंड 2 के बीच में। अब इसे हम नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? इसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं सेवेंथ मार्क पे, क्योंकि बच्चों 17/10 हमारा सेवेंथ मार्क पे आता है 1 एंड 2 के बीच में। ऐसे ही बच्चों हमें कुछ और डेसिमल नंबर्स दिए गए हैं, चलिए इनके आंसर्स देखते हैं।
बच्चों हमारा फर्स्ट नंबर है 3.3, जिसे हम लिख सकते हैं 33/10, और 3.3 पड़ता है बच्चों 3 एंड 4 के बीच में, तो हमने लिखा बिटवीन 3 एंड 4। जब हम नंबर लाइन बनाएंगे तो बिटवीन जिसके लिखा है उन दोनों पॉइंट्स के बीच की हम नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे, उसके बीच के 9 पॉइंट्स ड्रॉ करेंगे। तो मैंने अपनी नंबर लाइन 3 से स्टार्ट करी और आप इसे 4 तक लेके जा सकते हैं बीच में 9 मार्किंग्स बनाते हुए। तो आपके फर्स्ट मार्किंग आई 3.1, नेक्स्ट 3.2, उससे नेक्स्ट 3.3 एंड ये 3.3 ही हमारा गिवन नंबर है, तो हम 3.3 पे अपना मार्क कर देंगे आंसर। नेक्स्ट नंबर है बच्चों 2.8। 2.8 को आप लिख सकते हैं 28/10 और वह पड़ता है 2 एंड 3 के बीच में। तो हम क्या करेंगे, 2 एंड 3 के बीच में नंबर लाइन बनाएंगे और उसके बीच में 9 मार्किंग्स बना देंगे। 9 मार्किंग्स बनाएंगे तो आप चलेंगे स्टार्टिंग से 2.1, 2.2, 2.3, चलते चलते आप 2.8 पे पहुंचेंगे तो वही हमारा डिज़ायर्ड नंबर है। तो आप क्या करेंगे, 2.8 पे अपनी मार्क लगा देंगे और उस पर लिख देंगे 2.8 और 28/10। नेक्स्ट नंबर है बच्चों हमारा 4.3, तो आप 4.3 को लिख सकते हैं 43/10। 4.3 बढ़ता है बच्चों हमारा 4 एंड 5 के बीच में, तो आप क्या करेंगे, 4 एंड 5 के बीच में नंबर लाइन ड्रॉ कर देंगे और इस पर 9 मार्किंग्स बना देंगे।
फर्स्ट मार्किंग होगी 4.1, सेकंड 4.2, थर्ड 4.3। जब आप 4.3 पे पहुंचेंगे तो आप देखेंगे यही हमारा डिजायर्ड नंबर था, तो आप क्या करेंगे, इस पर निशान लगा देंगे अपना और उस पर आप लिख सकते हैं 4.3 और 43/10। चलिए बच्चों, यहाँ पे ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है।
इसके साथ ही बच्चों यहाँ पे हमारी Worksheet कंप्लीट होती है। आई होप आप सभी को ये अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.